हेलो फ्रेंड्स, अगर आपकी थोड़ा सा चलने पर सांस फूल जाती है या फिर आप सीढ़ियों पर चढ़ते हैं तब आपकी सांस फूल जाती है। सांस फूलने से छाती में भी दर्द हो जाता है और उसकी वजह से हमारे अंदर एक घबराहट सा हो जाता है। जैसे ही हमारी सांस फूलती है, छाती में दर्द होता है और घबराहट सी होने लगती है। तो आपकी ये जो समस्या है आज पूरे तरीके से ठीक हो जाएगी फ्रेंड्स। एक छोटा सा आपको घरेलू नुस्खा अपनाना है और अगर आप इस नुस्खे को अपना लेते हैं कुछ दिन तो आपकी जो ये सांस फूलने की समस्या है बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। आप बिना दवाई खाए अपनी सांस फूलने की समस्या को घर पर ठीक कर सकते हैं। बहुत ही कम समय में बहुत ही अच्छा घरेलू उपाय मैं आज को बताने जा रही हूँ। बहुत ही पुराने ज़माने का है, जो हमारी दादी नानी अपनाया करती थी, उन्हीं का बताया हुआ तरीका आज आपके सामने शेयर कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, हमें इसमें क्या क्या चीज़ें लेनी है, कितनी मात्रा में लेनी है, जितनी मात्रा में आपको बताया जाएगा इतनी ही मात्रा में आपको ये चीज़ें लेनी है, तभी आपको पूरा फ़ायदा होगा। तो वीडियो को ध्यान से ज़रूर देखिएगा लास्ट तक, और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, जैसे हमारी खांसी वगैरह हो जाती है, खांसी की वजह से भी सांस फूलने लगती है, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि खांसी भी नहीं होती है तब भी हमारी सांस फूलती है और हम थोड़ा सा चलने से भी कतराने लगते हैं, क्योंकि सांस फूलने की जो है समस्या है हमें बहुत ज़्यादा परेशान करती है। तो फ्रेंड्स, इसमें हमें लेनी है मुनक्का और हमें लेनी है अखरोट की गिरी। तो फ्रेंड्स, ये हमें मुनक्का इतनी सी लेनी है, यानी कि आपको छः मुनक्का लेनी है और दो ये अखरोट की गिरी लेनी है, बस इससे ज़्यादा आपको नहीं लेना है। छः मुनक्का लेनी है और छः दो अखरोट की गिरी लेनी है फ्रेंड्स। ये इतनी मात्रा में हमें लेनी है, क्योंकि जो अखरोट होता है इसमें एक ऐसा विटामिन होता है जो हमारी सांस फूलने की जो समस्या है उसे ठीक करता है। और ये मुनक्का तो होती है फ़ायदेमंद हमारे गले के लिए, हमारी खांसी के लिए, सांस फूलने की समस्या के लिए बहुत ही अच्छी होती है। अगर आप डेली मुनक्का का सेवन करते हैं तो आपको ये सांस फूलने जैसी बीमारी कभी नहीं होगी, आपकी ये समस्या बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और इसके साथ अगर आप अखरोट भी खाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा आपको लगेगा। तो फ्रेंड्स, जो ये अखरोट होता है ये हमारी हड्डियों को भी मजबूत बनाता है, हमारे जो घुटनों में जोड़ों में दर्द रहने लगता है उसे भी ठीक करता है और हमारे दिमाग को तेज करता है। जैसे हमें मानसिक थकान हो जाती है कभी-कभी, उसे भी दूर करता है। तो हमें एक गिलास दूध लेना है और एक गिलास दूध को हमें एक भगोने में डाल करके इसे अच्छे से पका लेना है। तो इसमें हम ये छः मुनक्का डाल देंगे दूध में और दो ये हम अखरोट की गिरी डाल देंगे और इनको डाल करके अच्छे से हमें पका लेना है। तो इसमें दो तीन उबाल आने तक हमें अच्छे से इसे पकाना है। जैसे ही इसमें उबाल आ जाए तो आप गैस का फ्लेम लो कर दें, फिर दोबारा से इसे हाई करके ऐसे लो करके आपको तीन चार बार ऐसे ही इसमें उबाल देना है।
और फ्रेंड्स, इसे आपको किस टाइम लेना है, कैसे लेना है, मैं सारी बातें आगे आपको इस वीडियो में बताऊंगी। बहुत ही अच्छा ये घरेलू उपाय है फ्रेंड्स। आपकी जो सांस फूलने की समस्या बिल्कुल ठीक हो जाएगी। उसके साथ साथ आपकी जो कमजोरी है शरीर में, आपको थोड़ा सा काम करने के बाद थकान हो जाती है, वो भी दूर हो जाएगी और जोड़ों के दर्द बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे। बहुत ही अच्छा घरेलू उपाय है, आजमाया हुआ है तभी आपके सामने शेयर किया है। तो दूध अच्छे से उबल गया है और अब हम इसको एक गिलास में निकाल लेते हैं फ्रेंड्स। और जो ये हमने इसमें चीज़ें डाली हैं आपको दूध के साथ, इन्हें भी अच्छे से चबा चबा करके खाना है। आपको इसको लेना किस टाइम है फ्रेंड्स, इसको आपको सुबह के टाइम लेना है। जैसे ही आप फ्रेश वगैरह हो करके आपको थोड़ी सी हल्की सी एक्सरसाइज करनी है जैसे आपसे हो सके, और उसके बाद आपको इस दूध को पीजिएगा। आपकी जो सांस फूलने की समस्या है बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और इसे मीठा करने के लिए आपको मिश्री का यूज करना है, नहीं आपको इसमें कोई भी गुड़ शक्कर चीनी वगैरह नहीं डालनी है। आपको इससे मिश्री से मीठा करेंगे तो बहुत ही जल्दी आपकी सांस फूलने की समस्या बिल्कुल ठीक हो जाएगी फ्रेंड्स। और अगर आपको डायबिटीज़ है तो आप मिश्री को भी स्किप कर सकते हैं। आप इसको फीका ले लीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगेगा, क्योंकि जो हमने इसमें मुनक्का डाली थी उसकी वजह से इसमें थोड़ा सा मिठास आ जाता है। तो आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आए चैनल को।